श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने राम मंदिर का नक्शा अयोध्या विकास प्राधिकरण को सौंप दिया है। इसके साथ ही Ram Mandir Trust ने पैंसठ हजार रुपए का शुल्क भी अयोध्या विकास प्राधिकरण में जमा किया है। दरअसल श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ट्रस्टी अनिल मिश्रा ने मंदिर का नक्शा और अन्य आवश्यक दस्तावेज स्वीकृति के लिए अयोध्या विकास प्राधिकरण को सौंपे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि अयोध्या विकास प्राधिकरण जल्द ही राम जन्मभूमि परिसर की सड़सठ एकड़ जमीन का नक्शा पास कर सकता है। हालांकि ये पूरा परिसर सत्तर एकड़ भूमि का है, लेकिन विकास प्राधिकरण में सड़सठ एकड़ जमीन के लिए मानचित्र जमा किया गया है। योजना है कि जैसे जैसे राम मंदिर के अतिरिक्त कुछ निर्माण होगा उसका नक्शा उसी समय पास कराया जाएगा। मानचित्र जमा करते समय पैंसठ हजार रुपये प्रारंभिक शुल्क के रूप में जमा किया गया है। मानचित्र के साथ अग्निशमन, उड्डयन विभाग, नजूल विभाग, वन विभाग समेत नौ विभागों से एन ओ सी के लिए किए गए आवेदन की कॉपी भी जमा की गई है।
अब नक्शा तो पास कराना ही है, मंदिर का निर्माण अगर हमको प्रारंभ करना है तो जितनी सरकारी उसकी आवश्यकताएं हैं, नक्शा पास कराना है, विभागों से एन ओ सी लेना है, वो सब पूरी प्रक्रिया पूरी करने के बाद हम अपना काम शुरू करने वाले हैं। तो जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको तो स्वाभाविक रूप से स्वीकृति लेनी ज़रूरी है।
तो क्या आज प्राधिकरण?
हाँ, संभावना थी, लेकिन अगर कार्यालय बंद ना रहा होगा तो दाखिल हो जाना चाहिए, क्योंकि आज शनिवार इतवार लॉकडाउन की वजह से कार्यालय बंद रहते। एक बार अब आदमी जाने का प्रयास तो था, लेकिन हो सकता अधिकारी लोग उपलब्ध हो गए हों तो जमा हो गया हो।
वहीं श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने कहा कि सत्तर एकड़ भूमि को ध्यान में रखकर राम मंदिर का नक्शा पास कराया जाएगा और ये बाद में तय होगा कि क्या चीजें कहां पर बनेंगी। नए नक्शे के हिसाब से काफी चीजों में बदलाव होना है।
श्री राम जन्मभूमि मंदिर के नक्शे को विकास प्राधिकरण से स्वीकृति के लिए अपने अन्य सभी आवश्यक दस्तावेजों के साथ आज डॉक्टर अनिल जी मिश्रा, जो राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के ट्रस्टी हैं, उनकी ओर से विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष और विकास प्राधिकरण के सचिव को सौंप दिया गया है। शेष आगे की प्रक्रिया वैधानिक रूप से जैसा होगी उन पर निर्भर करेगा। हम
जो प्रक्रिया होती है लगभग कितने दिन में ये प्रक्रिया पूरी होगी?
नहीं, मैं इस बारे में नहीं जानता, इसके बारे में विकास प्राधिकरण ही बता पाएगा। धन्यवाद।
एक मिनट एक मिनट कि जैसे ये प्रक्रिया इस दौरान चलेगी तो इस दौरान परिसर में किस तरह से कार्य होगा?
परिसर में जो काम हो रहा है वो काम अलग है, उसका नक्शे से कोई संबंध नहीं है। नक्शा और वो काम का कोई विरोधाभास नहीं है, दोनों काम ठीक समय से चल रहे हैं।
कौन सा काम चल रहा है?
जैसे मंदिर जितने हिस्से में बनना है उतने हिस्से में जो पुराने जीर्ण शीर्ण स्थान हैं, जो अधिग्रहण में हैं, जो अब ट्रस्ट की संपत्ति हो गए हैं, उनको वहाँ से हटाना, वहाँ जो देवता विराजमान है उनको सुरक्षित मंदिर में रखना कहीं और उनकी विधि विधान से सेवा पूजा करना, ये काम एक अलग है, वो काम अलग है।
आपको बता दें कि राम मंदिर निर्माण से पहले सड़सठ एकड़ के भीतर के जर्जर भवनों को गिराया जा रहा है। अभी तक गर्भगृह के समीप का चबूतरा, सीता रसोई समेत कई महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक महत्व के जर्जर मंदिरों को गिरा दिया गया है। अब मानस भवन के कुछ हिस्से को गिराने की तैयारी है, इसीलिए मानस भवन को खाली कराया जा रहा है। अयोध्या से संजीव आजाद की रिपोर्ट।